Hindi sahitya के छायावाद के अंतर्गत चार प्रमुख कवि हुए हैं, प्रसाद, पंत, निराला और महादेवी वर्मा। तो आज हम महादेवी वर्मा की एक अत्यंत प्रसिद्ध कविता panth hone do aparichit, इसका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले मैं इस कविता में आए हुए कठिन शब्दों का अर्थ बताऊंगा, उसके बाद हम अलग अलग स्टेंजा का अर्थ देखेंगे, उसकी व्याख्या देखेंगे। लेकिन इससे पहले चलिए हम एक बार इस कविता को पढ़ लेते हैं ताकि हम इसे बेहतर ढंग से समझ सकें। panth hone do aparichit, महादेवी वर्मा। पंथ होने दो अपरिचित, प्राण रहने दो अकेला, घेर ले छाया अमाबन, आज कज्जल अश्रुओं में रिमझिम ले यह घिरा घन, और होंगे नयन सूखे, तिल बुझे और पलक रुके, आर्द्र चितवन में यहाँ शत विद्युतों में दीप खेला, अन्य होंगे चरण हारे, और हैं जो लौटते दे शूल को संकल्प सारे, दुख रति निर्माण उन्मद, यह अमरता नापते पद, बांध देंगे अंक संस्कृति में ति, से तिमिर में स्वर्ण बेला। दूसरी होगी कहानी, शून्य में जिसके मिटे स्वर, धूलि में खोई निशानी, आज जिस पर प्रलय विस्मित, मैं लगती चल रही नित, मोतियों की हाट और चिंगारियों का एक मेला। हास का मधुदूत भेजो, रोष की भरुभंगिमा पतझार को चाहे सहेजो, ले मिलेगा उर चंचल वेदना जल स्वप्न शतदल, जान लो वह मिलन एकाकी विरह में है दुकेला। यह दीप शिखा जो उनकी कविताओं का संग्रह है, यह उन्नीस सौ बयालीस में प्रकाशित हुआ था, उसमें से यह रचना ली गई है। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस कविता में आए हुए कठिन शब्द क्या है। अपरिचित। अपरिचित का अर्थ होता है अज्ञात या अनजान। प्रिय पथ। प्रिय पथ मतलब यह जो प्रेमी के रास्ते पर ले जाने वाला जो जो पथ है अथवा जो पथ हमें बहुत ही पसंद है, दोनों ही अर्थ इसमें आते हैं। अमा मतलब होता है अंधेरी रात। कज्जल अश्रुओं का मतलब होता है एकदम साफ, आंसुओं की तरह, मतलब एकदम साफ जो पानी होता है, बारिश का पानी होता है, आंसुओं की तरह साफ होता है। तिल बुझे मतलब जिन आंखों के काले तारा गोलों में निराशा भरी हो, जिन आंखों में निराशा भरी हुई हो। चितवन या दृष्टि। शत विद्युतों मतलब चमकती हुई सैकड़ों आकाशीय बिजलियों, बारिश के दिनों में जो आकाश में बिजली चमकती है उसे उन्होंने शत विद्युतों कहा है। चरण हारे, निराश होकर थक चुके कदम। शूल कांटे मतलब कठिनाइयां। दुख रति, इन पैरों ने दुख उठाकर भी अपना काम करने का संकल्प ले रखा है। दुख रति। निर्माण उन्मद मतलब जिसने निर्माण का संकल्प ले लिया है, ले लिया हो। अंक संस्कृति, अंक मतलब होता है गोद, संस्कृति मतलब सृष्टि, सृष्टि की गोद में। स्वर्ण बेला मतलब सुनहली सुबह, उत्साह का वातावरण। विस्मित मतलब आश्चर्य से भरा हुआ, और हास मतलब जो हंसी खुशी से भरा हो।
इसके बाद मधुदूत मतलब वसंत का वसंत ऋतु, जो पराग और मादकता का संदेशवाहक हो, वसंत ऋतु। भरू भंगिमा मतलब भौहों के विभिन्न संचालन, मतलब भौहों का ऊपर नीचे आड़ा तिरछा करना। उर अचंचल, उर मतलब होता है हृदय और अचंचल मतलब होता है स्थिर भाव से युक्त हृदय। वेदना जल मतलब दुख के आंसू। स्वप्न शतदल मतलब कमल के फूल की तरह खिले हुए सपने, मतलब सपनों की तुलना की गई है कमल के फूल से। मिलन एकाकी मतलब मिलन में एक में होकर अपने और दूसरे के अस्तित्व को भूल जाने का भाव। जब प्रेमी प्रेमिका मिलते हैं तब वो एक हो जाते हैं। दुकेला मतलब विरह में दोनों पक्षों के अस्तित्वान होने का भाव, मतलब विरह में प्रेमी प्रेमिका दो हो जाते हैं और मिलन में एक हो जाते हैं। तो आइए देखते हैं इस कविता में क्या संदेश देने का प्रयास करती है महादेवी वर्मा। पंथ होने दो अपरिचित, पहला स्टेंजा देखते हैं। पंथ होने दो अपरिचित, प्राण रहने दो अकेला, घेर ले छाया अमाबन, आज कज्जल अश्रुओं में रिमझिम ले यह गिरागन, और होंगे नयन सूखे, तिल बुझे और पलक रुखे, आर्द्र चितवन में यहाँ शतविद्युतों में दीप खेला। तो जितनी भी पंक्तियां उनमें संदर्भ प्रसंग यही रहेगा, तो इसलिए मैं सिर्फ एक ही बार इसका उल्लेख किया हूँ। पंथ होने दो अपरिचित शीर्षक कविता, इसे यह कविता भी है और गीत भी है। यह दीप शिखा संकलन में उन्नीस सौ बयालीस में प्रकाशित हुई थी, इसमें संग्रहित है। दीप शिखा की कविताओं में महादेवी की वैचारिक दृढ़ता पहले की तुलना में और भी बढ़ी हुई दिखाई पड़ती है। उनका यह मत है कि चाहे जो हो जाए हमें अपने काम और अपनी वैचारिकी मतलब विचारधारा पर दृढ़ रहना चाहिए। मतलब कितनी भी विषम परिस्थितियां हों, हमें अपनी विचारधारा में, अपनी मान्यताओं में दृढ़ रहना चाहिए और हमें नए नए पथ का चयन करना चाहिए, चाहे उस पथ में कितनी भी मुसीबतें और कठिनाइयां क्यों ना आए, हमें अपने कर्तव्य पथ पर अडिग भाव से चलते रहना चाहिए और नए नए रास्तों का निर्माण करना चाहिए। यह इनका उद्देश्य है। चाहे पथ कितना भी अपरिचित क्यों ना हो, चाहे पथ में कितनी भी मुसीबतें क्यों ना आए क्यों ना आए, हमें अपनी विचारधारा पर दृढ़ रहना चाहिए। यह संदर्भ है। तो व्याख्या में देखते हैं, इस कविता में महादेवी कहती हैं कि मैं जिस रास्ते पर चलना चाहती हूँ वह मेरे लिए नया हो सकता है, अपरिचित हो सकता है। उस रास्ते की कठिनाइयों का अनुमान मुझे नहीं भी हो सकता है। यह भी हो सकता है कि इस यात्रा में मेरी सहायता करने वाला कोई न हो। संभव है कि मेरा सहारा केवल मेरा आत्मबल हो, मेरा आत्मविश्वास हो, तब भी कोई बात नहीं। महादेवी पूरे विश्वास के साथ कहती हैं कि पंथ को अपरिचित रहने दो और मेरे प्राणों को अकेला रहने दो, मैं पीछे नहीं हटूंगी। यह रास्ता प्रिय तक पहुंचाने वाला है, यह रास्ता मुझे मेरे प्रेमी तक पहुंचाने वाला है। यह आध्यात्मिकता का भाव है, वह प्रेमी रहस्यमय प्रेमी है। यह कविता दोहरा अर्थ रखती है। एक अर्थ में एक अर्थ है स्त्री के संघर्ष से संबंधित और दूसरा अर्थ है प्रिय पथ पर चलने की कठिनाइयों से संघर्ष। इस कविता में दो पक्ष हैं, रास्ते में आने वाली कठिनाइयां और अपनी हिम्मत। महादेवी कहती हैं कि यदि मेरी छाया अमावस्या की काली रात बनकर घेर ले, घिरे हुए बादलों से ऐसे बारिश हो मानो निर्मल आंसू बरस रहे हो, फिर भी मैं हार मानने वाली नहीं, हार नहीं मानूंगी। वे दूसरों की आंखें होंगी जो विषम परिस्थितियों में दुखी होकर सूख जाती होंगी, उन आंखों के गोलक, आंखों की पुतली बुझ जाते होंगे, उनकी पलकें रूखी हो जाती होंगी। तो इनमें महादेवी वर्मा एक ऐसे नए रास्ते पर चलना चाहती हैं जिस पर पहले कोई ना चला हो। भले यह रास्ता उनके लिए अनजान है, उसमें बहुत सारी कठिनाइयां भी आ सकती हैं, घने अंधकार का भी सामना करना पड़ सकता है और बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि यह प्रिय पथ है, यह प्रीतम की ओर ले जाने वाला पथ है। लेकिन इसके बावजूद भी वे कहती हैं कि मैं इस रास्ते पर आत्मविश्वास के सहारे आगे चलते चली जाऊंगी, चाहे कितने भी संकट आए मैं हार नहीं मानूंगी, मैं पीछे नहीं हटूंगी। और ये कहना है कुछ ऐसे लोग भी हैं जो ऐसे रास्तों पर जाने पर दुखी होकर अपने कदम पीछे खींच लेते हैं, उनकी आंखों में निराशा के भाव छा जाते हैं, वे हार मान लेते हैं, वापस लौट जाते हैं। लेकिन न तो मेरी पलकें रुकी होंगी और न ही मैं वापस लौटूंगी, बल्कि मैं अपने प्रीतम के पथ पर चलते हुए चली जाऊंगी। तो यहाँ दो प्रकार के भाव हैं, एक तो प्रीतम के पथ पर आने वाली कठिनाइयां हैं और दूसरा स्त्री के जीवन में जो आने वाली कठिनाइयां हैं उसका उन्होंने उल्लेख किया है। मेरी हिम्मत तो यह है कि डबडबाई आंखों में भी मैंने निगाहों की चमक बनाई रखी है, जैसे बरसते हुए आसमान में सैकड़ों बिजलियां ऐसे चमकती है मानो लगातार दीप जल रहे हो। उनका कहना है कि जीवन के संघर्षों के कारण निश्चित रूप से मेरी आंखों में भी आंसू आ गए हैं, लेकिन उन आंखों में भी जो आत्मविश्वास की जो जो चमक है, जो उम्मीद की रोशनी है, वह आज भी जगमगा रही है। ठीक उसी तरह जैसे बरसते हुए पानी में जब बारिश होती है तो जो बिजली चमकती है, ठीक उसी तरह मेरी आंखों में भी वो रोशनी है, उम्मीद की, आशाओं की, आकांक्षाओं की, जैसे हजारों दीप जगमगा रहे हों। अन्य होंगे चरण हारे, ये दूसरा स्टेंजा हम देखते हैं। संदर्भ प्रसंग वही रहेगा। अन्य होंगे चरण हारे और हैं जो लौटते दे शूल को संकल्प सारे। दुख व्रति निर्माण उन्मद यह अमरता नापते पद, बांध देंगे अंक संस्कृति से तिमिर में स्वर्ण बेला। अभी देखते हैं, वे दूसरे ढंग के लोग होंगे जिनके कदम इन परेशानियों के कारण हार मान लेते होंगे। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो रास्ते की पटनाइयों कठिनाइयों को देखकर हार मान लेते हैं, वापस लौट जाते हैं।
वे दूसरे ढंग के लोग होंगे जो रास्ते के कांटों को अपने संकल्प सौंप कर हारे हुए की तरह लौट लौट जाते हैं। उनका कहना है कि कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो रास्ते की कठिनाइयों को देखकर अपने सारे संकल्पों को छोड़कर त्याग कर वापस लौट जाते हैं। लेकिन मेरे पांव अमरत्व की यात्रा कर रहे हैं। वे प्रीतम से मिलकर अमर हो जाना चाहते हैं। वे निर्माण के प्रति उन्माद के स्तर तक का संकल्प ले चुके हैं। मतलब वे निर्माण के लिए, सृजन के लिए पागल हो चुके हैं। उनमें पागलपन की तरह संकल्प भरा हुआ है। आशा यह है कि मैं हार नहीं मानूंगी। मेरे कदम सृष्टि की गोद में फैले हुए अंधेरे के बीच सुनहला सवेरा उत्पन्न कर देंगे। मतलब मैं सृष्टि की गोद में निरंतर सृजन करते जाऊंगी और यह जो अंधकार है उस अंधकार के बीच भी जो मेरे कदम है उसमें आशाओं और आकांक्षाओं का संचार कर देंगे और मेरे जो कदम है वह सुनहला सवेरा उत्पन्न कर देंगे। तीसरा स्टेंजा देखते हैं। दूसरी होगी कहानी शून्य में जिसके मिटे स्वर, धूल में खोई निशानी। आज जिस पर प्रलय विस्मित मैं लगती चल रही नित, मोतियों की हाट और चिंगारियों का एक मेला। तो ये दो लोगों का मतलब ये तुलना भी कर रही है कि हारे हुए लोग कौन होते हैं जो अपने संकल्प को छोड़कर वापस लौट जाते हैं। तो दोनों प्रकार की बातों का उन्होंने यहाँ पर उल्लेख किया है कि हारे हुए लोग कौन होते हैं। तो उन लोगों की कहानी दूसरी कहानी है जो पराजय बोध स्वीकार कर लेते हैं। पराजय की वह कहानी दूसरे ढंग की होगी जहां संघर्ष करने वालों की आवाज शून्य में समाकर मिट गई होगी और उनकी प्रत्येक निशानी धूल में खो गई होगी। कुछ ऐसे भी होते हैं लोग जो पराजय बोध को स्वीकार कर लेते हैं, पराजय बोध के कारण अपने रास्ते से वापस लौट जाते हैं कि यह काम मैं तो कर ही नहीं पाऊंगा। तो उनकी जो आवाज है वह शून्य में समाकर समाप्त हो जाती है, उसे कोई सुन नहीं पाता और उनके प्रत्येक निशानी धूल में खो गई होगी। मतलब संसार में उनका कोई नाम नहीं होता। जो पराजित हो जाते हैं, जो असफल हो जाते हैं, असफलता को स्वीकार कर लेते हैं। मगर मेरे साथ यह नहीं हो सकता। मैं मोतियों की हाट और चिंगारियों का मेला लगा रही हूँ। मतलब निश्चित रूप से मेरे आंखों में आंसू आंसुओं का मेला है, लेकिन उसमें उम्मीदों और आकांक्षाओं की चिंगारियां भी है। आशा यह है कि मैं आंसुओं को क्रांति के रूप में ढाल लेना चाहती हूँ, इसलिए आज इस हाट और मेला पर प्रलय भी विस्मित हो गया है। जो प्रलय मुझे मिटाने आया था वह मेरी हिम्मत देखकर आश्चर्य से भर गया है। मतलब मेरे रास्ते के जो संकट थे, जो मेरे रास्तों के जो बाधाएं थी, उसने भी जब मेरे संकल्प को देखा, उसने देखा कि मेरी आंखें जरूर आंसुओं से भरी हुई है, लेकिन उसमें उम्मीदों और आकांक्षाओं की चिंगारी भी है, हजारों दिए जल रहे क्रांति के, तो वह मेरी हिम्मत को देखकर आश्चर्य से भर गया है।
हास का मधुदूत भेजो, रोस की भरुभंगिमा पतझार को चाहे सहेजो, ले मिलेगा उर चंचल वेदना जल स्वप्न स्वप्न शतदल, जान लो वह मिलन एकाकी विरह में है है दुकेला। कविता के अंत में महादेवी वर्मा मानो अपने अज्ञात और अनंत प्रियतम को संबोधित करते हुए कहती हैं कि तुम चाहे प्रसन्न रहने वाले वसंत को दूत बनाकर मेरे पास भेजो या भौं चढ़ाकर रोष प्रकट करने वाले पतझड़ को, मेरा हृदय सब कुछ सह लेगा। मेरा हृदय अचंचल रहकर अपने दुख के आंसुओं और कमल की तरह सुंदर सपनों को लेकर तुमसे मिलेगा। यहाँ अज्ञात प्रीतम से तात्पर्य आध्यात्मिकता का भाव है। उनके काव्य में एक रहस्यवाद है, रहस्यात्मक भावना है, क्योंकि ये रोमांटिसिज्म से प्रेरित कविता है, छायावादी कविता है। तो इसमें अज्ञात प्रीतम के प्रति उन्होंने अपना प्रणय निवेदन प्रस्तुत किया है और वे कहते हैं कि चाहे आप वसंत की तरह मेरे जीवन में खुशियां भेजो, चाहे पतझड़ भेजो, मतलब मेरे चाहे जीवन में वसंत आए चाहे पतझड़ आए, मेरा हृदय सब कुछ सह लेगा और मेरा हृदय अचंचल रहकर, स्थित रखकर, अपने दुख के आंसुओं को साथ में लेकर और अपने हजारों सुंदर सपनों को लेकर तुमसे मिलेगा। चाहे कैसी भी परिस्थितियां आई, मैं अपने पथ पर चलती रहूंगी। एक बात तय है कि वह मिलन मुझे अकेला कर देगा, क्योंकि संघर्ष की जिन प्रेरणाओं ने मेरे व्यक्तित्व का निर्माण किया है उन सब की पूर्णाहुति इस मिलन में हो जाएगी। यह मिलन मेरे तुम्हारे द्वैत, द्वैत मतलब दो होने का भाव को समाप्त कर देगा। द्वैत की समाप्ति मानो हमारे अस्तित्व या व्यक्तित्व को घुला मिला लेने के समान है। उनका कहना है कि जब मैं तुमसे मिलूंगी, जब मैं अपने अज्ञात प्रीतम से मिलूंगी, तब मेरे जीवन का सारा संघर्ष खत्म हो जाएगा और मैं अपने प्रीतम के साथ मिलकर एक हो जाऊंगी, एकाकार हो जाऊंगी। तो वियोग में जो दो होने का भाव होता है, वियोग में प्रीतम और प्रेयसी दोनों अलग अलग जगह में रहते हैं, दो होने का भाव रहता है, लेकिन मिलन में यह द्वैत भाव समाप्त हो जाता है और वह बोलती है कि मैं आपसे मिलकर एक हो जाऊंगी। भले ही इसमें जिस संघर्ष ने मेरे जीवन का निर्माण किया है, जिस संघर्ष ने मेरे व्यक्तित्व का निर्माण किया है, वह सब समाप्त हो जाएगा, उसकी पूर्णाहुति हो जाएगी और वे सब इस मिलन में समाप्त हो जाएंगे। तो इस प्रकार यह जो मिलन है आपके और मेरे अस्तित्व के और व्यक्तित्व के मिलन के समान है, यह उनका कहना है। इस तरह यह मिलन मुझे इस तरह यह मिलन मुझे एकाकी हो जाने का एहसास कराएगा। एकाकी मतलब एक हो जाने का एहसास कराएगा, जबकि विरह की स्थिति में मुझे एहसास है कि तुम भी हो और मैं भी हूँ। मतलब जब प्रेमी और प्रेमिका मिलते हैं तो दोनों मिलकर एक हो जाते हैं, उनमें द्वैत भाव नहीं रह जाता। तो उनका कहना है विरह में हम दोनों अकेले होते हैं, लेकिन मिलन में हम दोनों एक हो जाते हैं। मेरे लिए मिलन में एकाकी हो जाने का भाव है और विरह में दोनों के अस्तित्ववान होने का भाव है। मतलब मिलन में मैं एकाकी हो जाती हूँ, लेकिन विरह में दो होने का भाव मेरे मन में विद्यमान रहता है। इसका काव्य सौष्ठव या सुंदरता क्या है इसमें?
चाहे जो हो जाए हमें अपने काम और अपनी वैचारिकी, वैचारिकी मतलब विचारधारा पर दृढ़ रहना चाहिए। मतलब हमारे जीवन में चाहे जैसी भी परिस्थितियां आए, हमें अपनी विचारधारा पर दृढ़ रहना चाहिए, अपने संकल्प के प्रति दृढ़ रहना चाहिए, कभी भी रास्ते से वापस नहीं लौटना चाहिए। यह कविता दोहरा अर्थ रखती है। इस कविता में दो अर्थ विद्यमान है। एक अर्थ है स्त्री के संघर्ष से संबंधित और दूसरा अर्थ है प्रिय पथ पर चलने की कठिनाइयों से संघर्ष। तो इसमें दो प्रकार के संघर्षों का वर्णन है। एक है स्त्री के जीवन में आने वाली जो कठिनाइयां हैं, जो संघर्ष है, और दूसरा प्रिय पथ पर चलने वाली जो कठिनाइयां हैं, प्रीतम के पथ पर या फिर अपने पसंदीदा पथ पर। इस कविता में महादेवी मानो अपने अज्ञात और अनंत प्रियतम को भी संबोधित कर रही हैं, क्योंकि इसमें छायावादी रहस्यवाद है, आध्यात्मिकता का पुट है। अट्ठाईस और चौदह मात्राओं की पंक्तियों से इस कविता का निर्माण हुआ है। तो यह इस कविता के कुछ खास बातें हैं, कुछ खास विशेषताएं हैं। और इस कविता का जो मतलब ये जो व्याख्या है, इसका पी डी एफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।